नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल पे स्वागत और अभिनंदन है। आज का हमारा महत्वपूर्ण टॉपिक नियंत्रण और समन्वय, इससे संबंधित बनने वाले महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव और अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम देखेंगे। सबसे पहले अपना प्रश्न है, फलों और बीजों में किस हार्मोन की सांद्रता अधिक होती है? फल और बीजों की बात हो रही है तो साइटोकाइनिन। तंत्रिका तंत्र की सूक्ष्म इकाई क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है न्यूरॉन्स या कहें तंत्रिका कोशिका। मानव शरीर का मुख्य समन्वय केंद्र कहाँ पे होता है? मनुष्य का समन्वय का केंद्र होता है वो है मस्तिष्क। मस्तिष्क के किस भाग में सुनने, सूंघने, देखने, सोचने और भूख से संबंधित अनुभव होने का केंद्र कहाँ है? तो यह है अग्र मस्तिष्क। प्रतिवर्ती क्रियाएं नियंत्रित होती हैं किस अंग द्वारा? प्रतिवर्ती क्रियाएं नियंत्रित होती हैं तो वो होता है मेरुरज्जु। प्रतिवर्ती चाप कहाँ बनते हैं? ये मेरुरज्जु में बनते हैं। मस्तिष्क उत्तरदायी है किसके लिए? सोचने के लिए भी है, हृदय स्पंदन के लिए भी है, शरीर का संतुलन बनाने के लिए भी। उपरोक्त सभी आंसर हो जाएंगे। दो तंत्रिका कोशिका यानी न्यूरॉन के मध्य खाली स्थान होता है उसको क्या कहते हैं? सिनेप्स। तने की पर्व संधियों की लंबाई में वृद्धि हेतु उत्तरदायी जो पादप हार्मोन है वो कौन सा है? तो पादप हार्मोन है जिब्रेलिन। तने की लंबाई की। अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित रासायनिक पदार्थ क्या कहलाता है? अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा जो स्रावित होता है पदार्थ, रासायनिक पदार्थ होता है, वो होता है हार्मोन। तो हार्मोन क्या है? अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित एक रासायनिक पदार्थ। शरीर की प्रभार यानी मास्टर ग्रंथि, प्रधान मास्टर ग्रंथि है वो कौन सी है? पीयूष ग्रंथि, जो कि मस्तिष्क में पाई जाती है। नर जनन हार्मोन कौन सा है? टेस्टोस्टेरोन। थायरोक्सिन हार्मोन के लिए उत्तरदायी तत्व कौन सा है? आयोडीन। कौन सा रोग होता है? तो इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है। इंसुलिन किस ग्रंथि से निकलता है ये भी आपको पता है। थायरोक्सिन हार्मोन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? घेंगा रोग हो जाता है आयोडीन की कमी से या थायरोक्सिन हार्मोन की कमी से। एस्बिक अम्ल पादप वृद्धि संवर्धक हार्मोन है। हार्मोन शरीर को लड़ने के लिए या भाग जाने के लिए तैयार करती है, तो ये कौन सा है? एड्रीनल। कौन सा हार्मोन शरीर को लड़ने के लिए तैयार करती है? वो है एड्रीनल। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र तथा शरीर के अन्य भागों में संचार को तंत्रिका तंत्र सु-, सुगमता प्रदान करता है, वो क्या होता है? परिधीय।
मस्तिष्क का मुख्य सोचने वाला भाग अग्र मस्तिष्क कहलाता है। सोचने समझ, समझने की जितनी भी क्रियाएं होती हैं वो अग्र मस्तिष्क में होती हैं। मस्तिष्क का केंद्रीय तंत्रिका तंत्र कौन बनाता है? मेरुरज्जु। परिधीय तंत्रिका तंत्र में कपालीय तथा मेरु तंत्रिकाएं होती हैं। पराग नलिका का बीजांड की ओर वृद्धि करना रसायन अनुवर्तन कहलाता है। तो प्रश्न आ जाए अपने रसायन अनुवर्तन क्या है, तो पराग नलिका का बीजांड की ओर वृद्धि करना रसायन अनुवर्तन कहलाता है। पौधों में समन्वय एवं रासायनिक पदार्थ द्वारा होता है जिसे कहते हैं हार्मोन। साइटोकाइनिन हार्मोन कोशिका विभाजन को प्रेरित करता है। कौन सा हार्मोन कोशिका विभाजन को प्रेरित करता है? साइटोकाइनिन। तंत्रिका ऊतक सूचनाओं को विद्युत आवेग के द्वारा शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक संवहन करता है। जब तंत्रिका आवेग पेशी तक पहुंचता है तो पेशी कोशिकाएं अपनी आकृति बदल कर गति करती हैं। हार्मोन पादप परोह के शीर्ष भाग में संश्लेषित होता है, यानी ऑक्सिन जो हार्मोन है वो पेड़ के किस भाग में? परोह के शीर्ष भाग में संश्लेषित होता है। पादप हार्मोन अपने संश्लेषण क्षेत्र से विसरण द्वारा क्रिया कर पहुंचते हैं। किस विधि द्वारा पहुंचते हैं? विसरण द्वारा। इंसुलिन हार्मोन की कमी से मधुमेह रोग हो जाता है। अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों में हम देखेंगे कि एड्रेनिल हार्मोन किस अंग पर सीधे काम करता है, तो यह हृदय पर काम करता है। प्रतिवर्ती क्रिया तंत्रिका तंत्र के किस भाग द्वारा संचालित की जाती है? मेरुरज्जु द्वारा। मस्तिष्क से निकलने वाली तंत्रिकाएं क्या कहलाती हैं? कपाल तंत्रिकाएं। मानव शरीर में रक्त शर्करा घटने में कौन सा हार्मोन, यानी रक्त शर्करा को घटाने में कौन सा हार्मोन काम करता है? इंसुलिन। मेडुला ओब्लांगेटा कहाँ स्थित होता है? पश्चिम मस्तिष्क में। मस्तिष्क के जो पीछे का भाग होता है वह मेडुला ऑब्लांगेटा स्थित होता है। सभी अनैच्छिक क्रियाएं जैसे रक्त का दाब होना और लार का बनना, वमन होना यानी उल्टी होना पर नियंत्रण कौन करता है? मेडुला ऑब्लांगेटा करता है। तना प्रकाश की ओर किस हार्मोन के कारण मुड़ता है? तो ये ऑक्सिन हार्मोन के कारण। मिश्रित ग्रंथि या कहीं अंतःस्रावी और बाह्य स्रावी दोनों को मिलाकर दोनों ग्रंथियों का नाम लिखिए तो वो ग्रंथि है अग्नाशय। एक ऐसी ग्रंथि है मानव शरीर में जो मिश्रित ग्रंथि का रोल अदा करती है, यानी अंतःस्रावी और बाह्य स्रावी दोनों ग्रंथियों का रोल भूमिका निभाती है, उसे कहते हैं अग्नाशय ग्रंथि।
परागनलिका का बीजांड की ओर वृद्धि करना किस प्रकार का अनुवर्तन है? रसायन अनुवर्तन। पादप की जड़ों की गति किस प्रकार की गति का उदाहरण है? धनात्मक गुरुत्व अनुवर्ती, यानी पौधे की जो जड़ है उसकी, पौधे ये पौधा है इसकी जड़ है नीचे की ओर चलती है, तो गुरुत्व आकर्षण किधर होता है? धनात्मक गुरुत्व अनुवर्ती। पादप में रासायनिक समन्वय किस रसायन द्वारा होता है? तो हार्मोन द्वारा। पौधों के किस भाग में ऑक्सीन का संश्लेषण होता है? जड़ और तने का जो शीर्ष भाग है वहां पर होता है ऑक्सीन हार्मोन का। शरीर का शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है, उसका नाम क्या है? तो शरीर सबसे बड़ी है थायराइड ग्रंथि, जो कि गले में पाई जाती है। मानव शरीर का प्रमुख समन्वय केंद्र कौन कहलाता है? मस्तिष्क। मानव शरीर में समन्वय किसके द्वारा होता है? एक तो तंत्रिका तंत्र और एक अंतःस्रावी तंत्र। दो तंत्रिका कोशिकाओं के मध्य खाली स्थान को स्नेप्स कहते हैं। छुई मुई का पादप की पत्तियां कौन सी गति होती है? तो कंपानुकुंचन। छुई मुई के पौधे हैं, उनको छूने पर वो सिकुड़ जाती हैं, तो उसमें कंपानुकुंचन होता है। जंतुओं में संरचनाएं, जो सूचनाएं होती हैं वो किन संरचनाओं द्वारा या किस रसायन का नाम क्या है उसका? तो जंतुओं में सूचनाएं संचारित करने वाले रसायन का नाम है वो है हार्मोन। मस्तिष्क के तीन भाग या क्षेत्र कौन से होते हैं? एक अग्र मस्तिष्क, एक मध्य मस्तिष्क और एक पश्च मस्तिष्क। अग्र मस्तिष्क के किस भाग में भूख से संबंधित केंद्र होता है? हाइपोथैलेमस में। लघु उत्तरात्मक प्रश्न, ऐच्छिक क्रियाओं की परिशुद्धि, शरीर की संस्थिति तथा संतुलन के लिए मस्तिष्क का कौन सा भाग उत्तरदायी है? इसके लिए पश्चिम मस्तिष्क में स्थित जो अनुमस्तिष्क है वो उत्तरदायी है। प्रतिवर्ती क्रियाएं किसे कहते हैं? तो अचानक होने वाली अनुक्रियाएं जो उद्दीपन से स्वाभाविक ही उत्पन्न होती हैं। पौधों में रासायनिक समन्वय किस प्रकार होता है? तो पादप कोशिकाएं अनेक हार्मोन स्रावित करती हैं और ये हार्मोन वृद्धि, विकास और विभाजन को नियंत्रित करती हैं। ये हार्मोन निम्न प्रकार से रासायनिक समन्वय बनाते हैं, जैसे ऑक्सीन हार्मोन पौधे के शीर्ष यानी लंबाई से संबंधित होता है और जिब्रेलिन हार्मोन पादप के तने की लंबाई से संबंधित है। तने की जो लंबाई होती है वो जिब्रेलिन के कारण होती है। पौधे की शीर्ष की जो लंबाई होती है वो ऑक्सीन के कारण। साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन को प्रेरित करता है। तो तीनों हार्मोन को आपको ध्यान रखना है, ऑक्सीन, जिब्रेलिन और साइटोकाइनिन। वृद्धि में सहायक सहायता करने वाले पादप हार्मोन का नाम और उसका कार्य लिखना है। तो वृद्धि पादपों में करने वाला हार्मोन है ऑक्सिन और ये कोशिका की लंबाई की वृद्धि में सहायक है, जिससे पादप प्रकाश की ओर मुड़ जाता है। जिब्रेलिन की भी ऑक्सी ऑक्सिन की तरह तने की वृद्धि में सहायक है। साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन को प्रेरित करता है, इसलिए ये उन क्षेत्रों में जहाँ कोशिका विभाजन तीव्र होता है, साइटोकाइनिन फलों और बीजों में अधिक सांद्रता में पाया जाता है। वृद्धि संपादन संबंधन करने वाले पादप हार्मोन का नाम और उनका कार्य लिखना है। तो वृद्धि एसेबिक जो अम्ल है, वृद्धि का संबंधन करने वाला हार्मोन है, एसेबिक अम्ल के कारण पादप की पत्तियां मुरझाने लगती। जब पादप पर यानी पेड़ पर एक ओर से प्रकाश आ रहा है तब पादप प्रकाश की ओर कैसे मुड़ जाता है, क्या कारण है? तो वृद्धि करता हुआ पौधा जब प्रकाश को संसूचित करता है तब ऑक्सिन हार्मोन परोह यानी जो शीर्ष भाग में संश्लेषित होता है तो वह कोशिका का लंबाई में वृद्धि में सहायक हो जाता है। और जब पौधा या पेड़ पादप है वो एक ओर से प्रकाश आ रहा है तब ऑक्सिन विसरित होकर परोह के छाया वाले भाग में आ जाता है। प्रकाश से दूर साइड वाली परोह की कोशिकाओं को लंबाई में वृद्धि के लिए ऑक्सिन का सांद्रण उद्दीपन करता है, जिससे पादप प्रकाश की ओर मुड़ जाता है। प्रतिवर्ती चाप को आप देख सकते हैं कि वह प्रक्रम जो संवेदी अनुक्रियाओं के आगमन संकेतों का पता लगाने उसके अनुसार निर्गमन क्रिया करने का कार्य करता है, प्रतिवर्ती चाप कहलाता है। प्रतिवर्ती चाप का संबंध है वो आगत तंत्रिका और निर्गत तंत्रिका के मध्य मेरु रज्जु के उस बिंदु से है जहां सबसे पहले एक दूसरे से वो मिलती है। पूरे शरीर की तंत्रिकाएं मेरु रज्जु में मस्तिष्क को आने वाले रास्ते पर एक बंडल के रूप में मिलती हैं। प्रतिवर्ती चाप इसी मेरु रज्जु में बनते हैं, यद्यपि आगत सूचनाएं मस्तिष्क तक भी पहुंचती हैं। पादप में प्रकाश अनुवर्तन गति किस प्रकार होती है? तना प्रकाश की दिशा में मुड़कर तथा जड़ प्रकाश के विपरीत दिशा में मुड़कर अनुक्रिया करते हैं, इसे प्रकाश अनुवर्तन कहते हैं। जड़ें नीचे की ओर और तना प्रकाश की ओर। धन तथा तना जो है धनात्मक प्रकाश अनुवर्तन और जड़ें ऋणात्मक प्रकाश अनुवर्तन क्रिया करती हैं। एक तंत्रिका कोशिका की संरचनाएं समझाइए, उसके कार्य लिखिए। तो तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन की संरचना, तो तंत्रिका तंत्र क्रियात्मक संरचनात्मक इकाई है। इसके तीन भाग होते हैं, जैसे कोशिकाएं, दुर्मिका और एक्सोस। न्यूरॉन में गोलाकार संरचनाएं को कोशिका काय कहलाती हैं, जिसमें एक केंद्रक होता है। ये आप देख सकते हैं चित्र में। दुर्मिका क्या है, केंद्रक क्या है।
और ये कार्य एक विद्युत रासायनिक संकेतक द्वारा होता है। ये आप देख सकते हैं किस तरीके से मस्तिष्क तक सूचनाएं पहुंचती हैं। अनुवर्तन गति किसे कहते हैं? पादपों में विभिन्न अनुवर्तन गतियों का वर्णन कीजिए। तो प्रकाश, जड़ें प्रकाश से दूर जाती हैं, गति करती हैं, यानी ऋणात्मक प्रकाश अनुवर्तन होता है। इसको आप ध्यान से देखें। अनैच्छिक क्रियाएं और प्रतिवर्ती क्रियाओं में अंतर लिखिए। तो अनैच्छिक क्रियाएं कौन सी होती हैं? ये मस्तिष्क द्वारा नियंत्रित होती हैं और प्रतिवर्ती क्रियाएं मेरुरज्जु द्वारा नियंत्रित होती हैं। इन क्रियाओं में थोड़ा समय लगता है और इसमें ये प्रतिवर्ती क्रियाएं अचानक होती और सहज होती। और अनैच्छिक क्रियाएं जैसे हृदय का धड़कना, सांस लेना, पाचन क्रिया, और प्रतिवर्ती क्रियाओं में जैसे छींकना, मुंह से लार आना या उल्टी होना, ये सब क्रियाएं होती हैं इसमें। जंतुओं में नियंत्रण एवं समन्वय के लिए तंत्रिका एवं हार्मोन जो क्रियाविधि है उसकी तुलना करनी है। तो तंत्रिका क्रियाविधि और हार्मोन क्रियाविधि, तंत्रिका तंत्र संवेदी सूचनाएं प्राप्त कर अपना नियंत्रण करता है और शरीर में तंत्रिका तंत्र का अपना जाल होता है जो सूचनाओं का आदान प्रदान करता है। हार्मोन किस प्रकार से काम करते हैं? हार्मोन अंत अंतःस्रावी जो ग्रंथियां हैं उनसे स्रावित होते हैं जो वृद्धि, विकास, जनन आदि को नियंत्रित करते हैं। मनुष्य में होने वाली वृद्धि, विकास और जनन संबंधी जो भी क्रियाएं होती हैं उनको नियंत्रण करने के लिए अंतःस्रावी ग्रंथियों के हार्मोन काम करते हैं। हार्मोन रुधिर द्वारा समस्त शरीर में परिवहन करते हैं। अंतःस्रावी ग्रंथियों के स्राव एवं उनके कार्यों को सारणीबद्ध कीजिए। तो अंतःस्रावी ग्रंथियां देखें, फिर उनसे स्रावित होने वाला हार्मोन, फिर उसका कार्य। तो हाइपोथैलेमस मोचक हार्मोन है और पीयूष ग्रंथि से हार्मोन स्राव को प्रेरित, पीयूष ग्रंथि वृद्धि हार्मोन है, अंगों में वृद्धि को प्रेरित करता है। थायराइड ग्रंथि थायरोक्सिन हार्मोन शरीर में, शरीर की जो उपापचयी क्रियाएं हैं, पाचन संबंधी क्रियाएं, उन क्रियाओं का नियमन करता है। अधिवृक्क ग्रंथि, एड्रीनल ग्रंथि और संकटकालीन परिस्थितियों से लड़ने वाला हार्मोन, ये हार्मोन इनको आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है, इनमें से एक आपको देखने को मिलेगा। अग्नाशय इंसुलिन हार्मोन और ये रक्त में शर्करा यानी शक्कर की जो मात्रा है उसको नियंत्रित करता है। ग्लूकोज की मात्रा, शक्कर की मात्रा जो भी अपन बोले उसको नियंत्रित करने वाला हार्मोन कौन सा है? इंसुलिन। और ये किस ग्रंथि से निकलता है? अग्नाशय ग्रंथि से। वृषण से स्रावित होने वाला टेस्टोस्टेरोन जो कि पुरुष हार्मोन है, ये नर में लैंगिक लक्षण है उनका विकास करता है, जैसे दाढ़ी मूछ का आना आवाज़ का भारी होना। अंडाशय से निकलने वाला या न मादा हार्मोन एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन है और मादा में लैंगिक लक्षण जैसे आवाज़ का बारीक होना, महीन होना आदि। अधिवृक्क ग्रंथि से स्रावित हार्मोन का नाम लिखिए। यह हार्मोन किस प्रकार से कार्य करता है? तो अधिवृक्क ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन है वो एड्रीनल हार्मोन, जो कि संकट काल में मनुष्य के सामने जब संकट हो तो उसके दिमाग को किस तरीके से नियंत्रित किया जाता है, तो ये हार्मोन उस समय एक्टिव हो जाता है और शरीर के विभिन्न भागों में पहुंच जाता है। और हृदय सहित ये लक्ष्य किस तरीके से ये परेशानी में, जब इंसान परेशानी में हो तो किस तरीके से मानव शरीर को संतुलित करता है, ये आप देख सकते हैं। अवटु ग्रंथि से स्रावित हार्मोन का नाम लिखिए, इस हार्मोन के कार्य लिखिए, इस हार्मोन के निर्माण के लिए आवश्यक तत्व का नाम लिखिए, इस हार्मोन की कमी में कौन सा रोग होगा। तो अवटु ग्रंथि थायराइड ग्रंथि को ही कहते हैं। तो अवटु ग्रंथि से थायरोक्सिन हार्मोन स्रावित होता है और थायरोक्सिन हार्मोन कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा के उपापचय यानी मा, मानव शरीर में पाचन संबंधी जो क्रिया प्रभावित होती हैं वो इसी के कारण होती हैं। वृद्धि के लिए उत्कृष्ट संतुलन। अवटु ग्रंथि को थायरोक्सिन हार्मोन बनाने के लिए आयोडीन आवश्यक होता है और इसके कमी से आयोडीन की कमी हो जाती है और ये ग्वाटर रोग या गलगंड रोग भी जिसको बोलते हैं उस उसका जिम्मेदार होता है थायरोक्सिन हार्मोन। इस बीमारी का एक प्रमुख लक्षण है फूली हुई गर्दन, किसी कईयों की गर्दन है वो फूल जाती है, यानी थायराइड ग्रंथि है वो गले में पाई जाती है, तो उसकी कमी या अधिकता के कारण ये बीमारी होती है। अग्नाशय ग्रंथि से स्रावित हार्मोन का नाम लिखिए और इस हार्मोन के कार्य क्या है, इस हार्मोन की कमी के से कौन सा रोग हो जाता है। तो अग्नाशय ग्रंथि इंसुलिन हार्मोन स्रावित करती है जो कि शर्करा की मात्रा, ब्लड में शर्करा की मात्रा को बनाए रखने का कार्य करता है और रुधिर में शर्करा का स्तर बढ़ जाता है और कई हानिकारक प्रभाव के कारण बनता है। इंसुलिन हार्मोन की कमी से मधुमेह रोग जिसको बोलते हैं, डायबिटीज इंग्लिश में बोले तो मधुमेह रोग हो सक हो जाता है और मधुमेह के रोगी को कम शर्करा लेने के लिए सलाह डॉक्टर द्वारा दी जाती है। पीयूष ग्रंथि से स्रावित हार्मोन कौन सा है और इस हार्मोन के कार्य लिखिए। तो पीयूष ग्रंथि से जो हार्मोन स्रावित होता है वो व्यक्ति की वृद्धि के लिए सहायक है। वृद्धि हार्मोन शरीर की वृद्धि और विकास को नियंत्रित करता है। बाल्यावस्था में इस हार्मोन की कमी हो जाए तो व्यक्ति की हाइट नहीं बढ़ती, वो बौना रह सकता है और यदि इसकी अधिकता हो जाए तो व्यक्ति बहुत अधिक लंबे भी हो सकते हैं। प्रतिवर्ती चाप का नामांकित चित्र मोस्ट इम्पोर्टेंट है। प्रतिवर्ती चाप को आप आपको नामांकित चित्र बनाना सीखना है, अभ्यास करना है इसका बार बार, किस तरीके से ये हाथ है और ये किस तरीके से मानव शरीर तक, मस्तिष्क तक किसी भी चीज़ को छूने से उसकी प्रतिवर्ती क्रिया होती है, उसको दिखाया गया है। तो आप इसको नोट करें, अभ्यास करें इसका। मस्तिष्क का नामांकित चित्र बनाना है कि मस्तिष्क में कितने भाग होते हैं और किस तरीके से इसको दिखाया गया है। जैसे कोई अखरोट हो, अखरोट के आकार में दिखाया गया है मस्तिष्क को। अभ्यास करेंगे तो आप आसानी से बना सकते हैं। और साइंस में आप डायग्राम बनाएंगे जितना सुंदर और अच्छा, तो इससे आपके मार्क्स हैं वो एग्जामिनर काटेगा नहीं। आपकी कॉपी है, नोटबुक होगी, वो आकर्षक होगी। और आपके लिए नेक्स्ट जो चैप्टर होगा वो जीव जनन कैसे करते हैं, ये वाला होगा। तो अति महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे अपने ये। मिलते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण वीडियो के साथ, तब तक थैंक्स।